नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। जो आज देखने वाले हैं वो हमारा हो जाता है BA 2nd Semester वालों के लिए हिस्ट्री का लेक्चर नंबर 23, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर भी शाहजहां से रिलेटेड है, आपको पता है, ठीक है। शाहजहां जो हो जाता है बहुत ही एक प्रकार से फेमस हो जाता है मुगल साम्राज्य का, ठीक है। क्यों हो जाता है ये तो आपको पता है, क्योंकि इसने ताजमहल बनवाया था, है ना। तो इसलिए इसके बारे में पढ़ना बहुत ही जरूरी हो जाता है। यहां से क्वेश्चन आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे आते हैं और बहुत ही अच्छी प्रकार से पूछे आते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट। आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो रहने वाला है क्वेश्चन नंबर 23, ठीक है भाई। तो बात करते हैं क्वेश्चन की। सबसे पहले इससे पहले की जानकारी आपको दे दूं, जो आपकी बुक कहां से स्टार्ट होती है, जो कि आपको माइंड में फिक्स हो जाए, कहां से, कहां से होती है, फटाफट आइए। गुलाम वंश से स्टार्ट होती है। किससे? गुलाम वंश से हमारी हिस्ट्री यहां पर स्टार्ट होती हुई मिलती है। किससे? BA 2nd Semester में, ठीक है। BA 2nd Semester History में आपको आ, किससे? गुलाम वंश से आपको देखने को मिलती है। उसका गुलाम के बाद खिलजी, गुलाम खिलजी के बाद तुगलक, ठीक है, गुलाम खिलजी तुगलक सैयद लोधी। ये सीक्वेंस भाई हमने सारा के सारा पढ़ लिया। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो बिल्कुल पढ़ लेना, ठीक है। आपको प्लेलिस्ट में बिल्कुल आपको सारे के सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद आता है कौन? जो इब्राहिम लोदी होता है, लोदी वंश का अंतिम शासक। उसको मारकर कौन, कौन मारता है उसके लिए भाई? बाबर मारता है। कमेंट बॉक्स में लिखना सभी लोग, ठीक है। कौन मारता है? बाबर मारता है पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में। उसके बाद क्या पड़ती है? मुगल साम्राज्य की नींव पड़ जाती है। मुगल साम्राज्य का प्रथम शासक कौन होता है? बाबर होता है, ठीक है। बाबर होता है तो एक ट्रिक होती है मुगल साम्राज्य को याद करने की, ध्यान रखना वो कौन सी होती है? भाज सब होती है। क्या होती है भाई? भाज सब होती है इसे याद करने की। बी से बाबर, एच से हुमायूं, ए से अकबर, जे से जहांगीर, शाह से शाहजहां, ए से औरंगजेब और बी से कौन होता है? बहादुर शाह जफर हो जाता है। अगर पूछ ले मुगल, आ, मुगल साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था तो बहादुर शाह जफर, प्रथम शासक कौन था तो वो हो जाता है बाबर, ठीक है। और अब हम पढ़ने वाले हैं शाहजहां। शाहजहां कौन से नंबर का है तो आपको पता है 1 2 3 4 5, पांचवें नंबर का बादशाह कौन हो जाता है भाई? शाहजहां हो जाता है। और इसी के बारे में हम यहां पर देखने वाले हैं। तो क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा क्या कह रहा है भाई? क्वेश्चन नंबर जो 23 है वो कहे क्या रहा है? क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है शाहजहां के जीवन चरित्र का वर्णन करते हुए इसकी उपाधियों पर प्रकाश डालिए। उसके जीवन चरित्र के बारे में बताना है और जिसकी उपाधियां प्राप्त हुई थी, शाहजहां की उपाधि उससे प्राप्त हुई थी। शाहजहां उसका मूल नाम नहीं था, उसका नाम मूल क्या था? खुर्रम था, ठीक है। तो बात करते हैं अथवा इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको देखा गया है कि शाहजहां का शासनकाल मुगल काल का स्वर्णयुग कहा जाता है, इसकी विवेचना कीजिए। तो आपको पता है मुगल काल का स्वर्णयुग किसे कहा जाता है, तो ध्यान रखना शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपके क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो बात करते हैं, अब देखते हैं उत्तर की ओर। आपको पता है, मैंने बता रखा है, जब उत्तर डालते हैं उत्तर के बाद एक बॉक्स बनाते हैं, ठीक है। बॉक्स में जितना भी हमें पता है शाहजहां के बारे में, ठीक है, वह लिखते हैं पहले। उसके बाद में क्या लिखते हैं, पहले हम ट्रिक लिखते हैं। ट्रिक मतलब सीक्वेंस बाई कि मुगल काल के कौन कौन से बादशाह रहे हैं, ठीक है। तो गुलाम सॉरी भाज बस उसी के अनुसार क्या कर देंगे, बाबर, है ना, हुमायूं, उसके बाद अकबर। इस प्रकार सीक्वेंस बाई क्या करना है, हमें सारे के सारे नाम लिख देना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद शाहजहां का जितना भी हमें कंफर्म है वो उसमें लिख देते हैं। उसके बाद हम जो कुछ करते हैं वो थ्योरी लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद यहां से क्या करेंगे, हम थ्योरी लिखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारी हेडिंग पड़ती है कौन सी, शाहजहां का जीवन परिचय। यहां पर हेडिंग है नहीं, मगर हम हेडिंग डालेंगे। क्या डालेंगे, शाहजहां का जीवन परिचय। तो वही हम देखने वाले हैं, या फिर जीवन चरित्र भी आप डाल सकते हो। तो शाहजहां का जन्म 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। क्यों हुआ था पंद्रह सौ बानवे? क्योंकि 1526 में क्या हुआ था, क्या हुआ था भाई, मुगल साम्राज्य की यहां पर नींव पड़ती है बाबर के द्वारा पानीपत के प्रथम युद्ध में। तो यहां पर जो शाहजहां होता है उसका जन्म होता है 5 फरवरी पंद्रह सौ बानवे में हुआ था। वह जहांगीर का दूसरा पुत्र था। सीक्वेंस भाई आ ही रहे हैं, है ना। तो जहांगीर का दूसरा पुत्र कौन बनेगा, शाहजहां बनेगा, ठीक है, खुर्रम बनेगा। बात करते हैं, उसकी माता मेवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री थी, जिसका नाम जगत गोसाई था। पिता का नाम जहांगीर और माता का नाम जगत गोसाई। याद कैसे रहोगे, रखोगे, जा से जहांगीर और जा से जगत गोसाई, बिल्कुल आपको याद रहेगा। इसके बचपन का नाम खुर्रम था। कभी-कभी बचपन भी दे सकता है और कभी-कभी मूल नाम भी आपको दे सकता है कि उसके बचपन का मूल नाम क्या, मूल नाम, या फिर बचपन का नाम खुर्रम था। तो ध्यान रखना, खुर्रम किसके बचपन का नाम था, शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। उसने बचपन से ही एक वीर सेनानायक और कुशल शासक के गुण विद्यमान थे। खुर्रम का विवाह नूरजहां के भाई आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानू बेगम से हुआ था। किससे हुआ था? अर्जुमंद बानू बेगम से हुआ था। अर्जुमंद बानू बेगम किसकी पुत्री थी? आ से अर्जुमंद बानू बेगम हो जाती हैं और आ से ही आसफ खां हो जाते हैं। कौन? आसफ खां हो जाते हैं। तो अर्जुमंद बानू बेगम किसकी पुत्री हो जाएंगी भाई? आसफ खां की पुत्री हो जाती हैं, ठीक है, से हुआ था। यह युवती आगे चलकर मुमताज महल के नाम से विख्यात हुई। तो आपको ध्यान रखना है, मुमताज महल का मूल नाम क्या था, आपसे पूछ सकता है, है ना। मुमताज महल के मुमताज महल का मूल नाम क्या हो जाता है? तो वह हो जाता है अर्जुमंद बानू बेगम। क्या? अर्जुमंद बानू बेगम। फिर बात करते हैं उसकी वीरता से प्रभावित होकर, उसकी वीरता से प्रभावित होकर 1607 ईस्वी में उसके पिता ने उसे 8000 जात और 5000 सवार का मनसब का पद दे दिया था। तो आपको पता है मनसब का जो पद होता है वो किसने स्टार्ट किया था? तो यह किया था जागीरदारी को समाप्त करके मनसबदारी को स्टार्ट किया था। किसने? अकबर ने। किसने भाई? अकबर ने स्टार्ट किया था।
1614 ईस्वी में खुर्रम को मेवाड़ विजय का भार सौंप दिया जाता है। किसका? मेवाड़ विजय का भार सौंप दिया जाता है कि जाओ और मेवाड़ को जीत कर आओ। क्या? जाओ और मेवाड़ को जीत के आओ। खुर्रम को मेवाड़ का विजय भार सौंप दिया जाता है और जो विजय, जो मेवाड़ होता है उसको खुर्रम क्या जाता है भाई? जीत लेता है। क्या लेता है? जीत लेता है, जिससे उसे सफलता मिलती है। मतलब मेवाड़ को वह जीत लेता है। इस सफलता के बाद उसे शाहजहां की उपाधि मिल जाती है भाई। अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि शाहजहां की उपाधि खुर्रम को कैसे मिली थी, तो ध्यान रखना मेवाड़ विजय पर मिली थी। किसके? मेवाड़ विजय पर मिली थी से, ठीक है, शाहजहां की उपाधि से विभूषित किया गया। इस प्रकार शाहजहां की मृत्यु के बाद 4 फरवरी 1628 ईस्वी को शाहजहां आगरा के सिंहासन पर बैठा। जब उसके पिता जहांगीर की मृत्यु होती है, ध्यान रखना, जब उसके पिता जहांगीर की मृत्यु होती है तभी जो खुर्रम होता है, शाहजहां होता है, वो 1628 ईस्वी में आगरा के सिंहासन पर बैठता है। कब बैठता है भाई? 1628 में जहांगीर की मृत्यु के बाद, अपने पिता की मृत्यु के बाद ये कहां बैठता है? आगरा की गद्दी पर बैठता है। ठीक है, बात करते हैं आगे की ओर। पहला पॉइंट आता है, पहला पॉइंट क्या आता है? शाहजहां का चरित्र। शाहजहां का चरित्र कैसा था इसको हम देखेंगे। शाहजहां का शासनकाल सुख और शांति का युग था। शाहजहां को शासनकाल था वो कैसा था? सुख और शांति का युग था। इस शांति का मुख्य कारण शाहजहां के चरित्र गुण थे। भारतीय इतिहास में शाहजहां का शासन शासन स्वर्ण युग कहा जाता है। तो ध्यान रखना, मुगल साम्राज्य में स्वर्ण युग किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो भाई शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है। किसके? शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है। वह साम्राज्यवादी, महत्वाकांक्षी राजनीति और न्यायिक सुल्तान था। उसके चरित्र के गुण एवं दोषों का वर्णन निम्न प्रकार से हो जाता है। अब इसके चरित्र के गुण और दोष देख लेते हैं कौन कौन से हो जाते हैं। तो पहला हो जाता है कौन सा गुण? पहला गुण देखने को मिलता है प्रजाप्रिय। क्या था ये? एक प्रजाप्रिय था, प्रजा को प्यार करने वाला था। शाहजहां अपनी प्रजा को पुत्रवत पुत्रवत स्नेह करता था, जैसे कोई पिता अपने पुत्र से स्नेह करता है उसी प्रकार से पुत्रवत स्नेह करता था तथा प्रजा हित के कार्य को प्राथमिकता प्रदान किया करता था। वह अपनी प्रजा पर एक राजा के रूप में शासन नहीं करता था, बल्कि एक पिता के पिता अपने पुत्र के साथ जिस प्रकार व्यवहार करता था उसी प्रकार वह प्रजा के साथ व्यवहार करता था। उसने सड़कों का निर्माण करवाया, दोनों तरफ छायादार वृक्ष लगवाए और जो हमारे हो जाते हैं सरायों का, सराय जो हो जाते हैं उनका इसने क्या किया था, प्रबंध करवाया था। ठीक है, सराय मतलब जो कह सकते हैं बाहर के लोग आते हैं उनको रुकने के लिए एक सराय, ठीक है, इसने प्रबंध करवाया था। बाकी बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, जो नेक्स्ट गुण हो जाता है उसका वह हो जाता है धर्म सह गुणता। क्या था भी? धर्म सह आ, सहिष्णुता, ठीक है, धर्म सहिष्णुता भी यहां पर देखने को मिलता है। शाहजहां एक सुन्नी मुसलमान था, आपको पता है सुन्नी ही शासक रहे हैं सारे सारे। शाहजहां एक सुन्नी मुसलमान था, उसने उसमें धार्मिक सहिष्णुता का महान गुण था। यद्यपि उसकी नीति हिंदुओं के प्रति उदार नहीं थी, हिंदुओं के प्रति यह भी क्या नहीं था, उदार नहीं था, लेकिन उसकी धार्मिक नीति कट्टर हिंदुओं के प्रति आगत भी नहीं थी। ना ही उदार था और ना ही कट्टर था। जिस प्रकार से नीति चली आ रही थी उन पर यह भी क्या था, बना हुआ था। वह धर्मांध नहीं था, धर्म में अंधा नहीं था। उसकी पत्नी मुमताज महल ने उसको उदार बना दिया। कौन? मुमताज महल। अर्जुमंद बानू बेगम ने क्या कर दिया, उसे क्या कर दिया भाई, उदार बना दिया, दयालु बना दिया, ठीक है, उदार बना दिया भाई, दयालु बना दिया। थोड़े कुछ नीचे पहुंच चुके हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, देख लेते हैं, रुकिएगा थोड़ा सा, बिल्कुल। तो अब हम क्या देखेंगे, अब हम नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट हो जाता है, गुण हो जाता है, वो जाता है कला और प्रेमी। ये क्या था, कला और प्रेमी, मतलब इसका बहुत ही कला से और कला का प्रेमी था, एक प्रकार से कह सकते हैं ये कला का क्या था, प्रेमी था। शाहजहां को कला एवं साहित्य के विशेष रुचि थी। वह भवन निर्माण, कला एवं चरित्र चित्रकारी का विशेष प्रेमी था। उसने अपने इसी गुण के कारण अनेक इमारतों का निर्माण करवाया। भवन निर्माण के दृष्टिकोण से उसका युग सदैव स्मरणीय रहेगा। वह साहित्य के प्रति भी प्रेम और आदर रखता था। जैसे फारसी, हिंदी, फारसी, उर्दू, हिंदी भाषाओं के साहित्य भी उस समय उन्नति पर थे, ठीक है। बात करते हैं आगे। चौथा हो जाता है न्याय प्रियता, उसमें गुण देखने को मिलता है। न्याय प्रियता के कारण ही उसने शासनकाल में चारों तरफ सुख और शांति की स्थापना की गई थी। वह अपने कर्मचारियों को भी आ, जो अपराध वगैरह होते हैं, है ना, अपराधी होने पर दंडित किया करता था, चाहे कर्मचारी हो चाहे कोई आम नागरिक। न्याय के क्षेत्र में सभी धर्मों के लोग उसकी दृष्टि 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 में समान थे, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो। वह अगर न्याय की बात आती है तो सभी में क्या थे, समान थे। उसने प्रांतों एवं गांवों में भी न्याय की उचित व्यवस्था की थी। प्रांतों में और गांवों में क्या की थी, उसने न्याय की उचित व्यवस्था की थी। अगला पॉइंट जो हो जाता है वो हो जाता है वीर एवं योग्य शासक। ये कैसा था, वीर एवं योग्य शासक था। वह एक वीर और योग्य शासक था। अपने पिता जहांगीर के शासन में की गई अधिकतर विजयों का श्रेय शाहजहां को ही जाता है। जो उसके पिता होते हैं, ठीक है, जो उसके पिता होते हैं शाहजहां के जहांगीर, जितनी भी इनका विजय होता है उन सभी का श्रेय किसको जाता है? शाहजहां को ही जाता है। एक कुशल शासक होने के कारण देश में व्यापार, उद्योग, धंधों और कृषि की विशेष उन्नति इसके शासनकाल में हुई थी। नेक्स्ट गुण हो जाता है परिवार प्रेमी। ये कैसा था? परिवार प्रेमी होता है। वह अपने परिवार के सदस्यों में घनिष्ठ प्रेम करता था। उसने अपनी पत्नी मुमताज महल को याद में ताजमहल का निर्माण करवाया था। आपको पता है आगरा में, है ना, आगरा में बात करते हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, जब आगरा की बात यहाँ पर हो ही जाती है, है ना, कहाँ हो जाता है भाई? ताजमहल कहाँ बनवाया गया था? आगरा में बनवाया गया था। कहां पर? आगरा में बनाया गया था। अब आपको यह बताना है आगरा की स्थापना किसने की थी? आगरा की स्थापना किसने की थी? हमने पीछे पढ़ के आए हैं भाई, आगरा की स्थापना किसने की थी और कब की थी, ये फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना है। आपको पता है लोधी वंश का हो जाता है कौन? सिकंदर लोधी। कौन? सिकंदर लोधी हो जाता है। ये 1504 ईस्वी में, 1504 ईस्वी में क्या करता है? आगरा नगर की स्थापना करता है। क्या करता है ये? 1504 ईस्वी में सिकंदर लोधी ने आगरा नगर की स्थापना करता है और यहीं पर क्या करता है तो शाहजहां होता है भाई, शाहजहां इसी आगरा में ताजमहल का निर्माण करवाता है। किसकी याद में? अर्जुमंद बानू बेगम या फिर मुमताज महल की याद में ये ताजमहल बनवाता है, निर्माण करवाया। विश्व में, विश्व के सामने दाम्पत्य प्रेम का, प्रेम का आदर्श रखा। आपको पता ही है जब मुमताज मर गई थी तब उसने उनकी याद में ताजमहल बनवाया था आगरा में। इसके अलावा वह अपनी पुत्री कौन थी? जहां आरा। ध्यान रखना, उसकी पुत्री कौन हो जाती है? उसकी पुत्री हो जाती है जहां आरा। शाहजहां और जहां आरा, ध्यान रखना नाम में ही छुपा हुआ है, शाहजहां जहां आरा। पुत्र होता है दारा। पुत्र कौन होता है? दारा शिकोह जिसे कहते हैं। पुत्र कौन होता है? दारा से भी अधिक स्नेह करता था। तो आपको पता है, आपको पता है इसकी पुत्री का नाम ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कंपटीशन में बहुत पूछा जाता है। आरा जो है, जहां आरा है वो किसकी पुत्री थी? शाहजहां की। पुत्र दारा शिकोह है, ये किसका पुत्र है? शाहजहां का। और बात करते हैं जो सॉरी पुत्र दारा, हाँ पुत्र दारा हो जाता है किसका? शाहजहां का। ठीक है, बात करते हैं इसके अलावा वह अपनी पुत्री शाहजहां और पुत्र दारा से भी अधिक स्नेह करता था। आगे देखते हैं, फिर हो जाता है विलास प्रियता। क्या? विलास प्रियता।
मनुची ने कहा है, किसने? मनुची ने कहा है, शाहजहां क्या था भाई? कामातुर था। कैसा था? कामातुर था। वह अपनी काम जनित इच्छाओं की पूर्ति हेतु स्त्रियों की खोज में रहता था। किसके? काम जनित इच्छाओं की पूर्ति के लिए वह स्त्रियों की खोज में रहता था। शाहजहां अपनी पुत्री जहां आरा को अधिक प्यार करता था। उसने दुर्दिनों में, दुर्दिनों दुर्दिनों में वह सदैव अपने साथ, सदैव उसके साथ रही और उसने विवाह भी नहीं किया था। किसने? जो हो जाती है, है ना, कौन? शाहजहां की पुत्री जहां आरा, उसने विवाह भी नहीं किया था। इन बातों से शाहजहां के चरित्र को शंका की दृष्टि से देखा गया। ऐसा कि जैसा कि बर्नियर ने लिखा है, शाहजहां का अपनी पुत्री जहां आरा से अनुचित संबंध था। कैसा था? अनुचित संबंध था। उचित मतलब क्या होता है? उचित, और अनुचित मतलब आपको पता ही है, ठीक है। तो बात करते हैं शाहजहां का अपनी पुत्री से कैसा था? जहां आरा से अनुचित संबंध था। लेकिन बर्नियर का यह कथन तर्क संगत नहीं है। कैसा? तर्क संगत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये स्त्रियों के खोज में ही रहता था, ठीक है, और जहां आरा ने इस पर क्या पता, जानते थोड़ी, ठीक है। तो बात करते हैं आगे, अपव्ययी किसकी बात करते हैं? ये अपव्ययी था। अपव्ययी किसे कहते हैं? शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया, उसने अपार धन का व्यय किया। अपव्ययी मतलब अप माने क्या होता है? ज्यादा। क्या होता है? ज्यादा। व्यय माने व्यय करने वाला, ज्यादा व्यय करने वाला, अधिक व्यय करने वाला कौन कहलाता है? अपव्ययी। शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया जिसने अपार धन व्यय की, व्यय हुआ। इसी प्रकार उसने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया। अब देखो यहां से क्वेश्चन बनेंगे कि यह बताएगा ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? भाई शाहजहां ने। मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। निर्माण में भी अपार धन का व्यय हुआ। इन्हीं कारणों से शाहजहां के को प्रजा का धन का अपव्यय करने वाला एवं प्रजा का शोषण करने वाला सम्राट कहा जाता है। इसके, इस अपव्यय का बोझ जनता को वहन करना पड़ा। तो आपको पता ही है राजा किससे लेंगे? सभी जनता से ही लेंगे, ठीक है। बात करते हैं नौबा जो हेडिंग हो जाता है, नौबा जो गुण हो जाता है वह हो जाता है धर्म परा, धर्मपरायण एवं महत्वाकांक्षी। कैसा? धर्मपरायण और महत्वाकांक्षी राजा था। तो बात करते हैं, वह एक कट्टर सुन्नी मुसलमान था। वह प्रतिदिन पांच बार नमाज पढ़ता था। वह खुदा से अटूट विश्वास रखता था। वह हिंदुओं से भी कभी-कभी द्वेष भी रखता था, जिसके कारण उसने अनेक मंदिरों को तुड़वाया था।
शाहजहां ने भी क्या किया था? अनेक मंदिरों को तुड़वाया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हो जाता है, नेक्स्ट जो गुण हो जाता है वो हो जाता है शाहजहां का शासनकाल स्वर्णयुग। शाहजहां का शासनकाल को स्वर्णयुग क्यों कहा जाता है? अब यहां पर आपको पॉइंट देखने को मिलेगा। शाहजहां एक कुशल सेनानायक, विजेता एवं सफल शासक था। सामान्यतः विद्वानों ने शाहजहां के युग को मुगल काल का स्वर्णयुग कहा है। उसके काल को निम्नलिखित कारणों से स्वर्णयुग कहा जा सकता है। पहला जो काल हो जाता है स्वर्णयुग कहलाने का, वो हो जाता है साहित्य और ललित कलाओं की उचित युग। जो साहित्य और ललित कलाओं का जो उचित युग हो जाता है, इसके कारण भी इसे स्वर्णयुग कहा जाता है। आप देख सकते हो इसके शासनकाल में ऐतिहासिक, दार्शनिक, गद्य पद सभी प्रकार के साहित्य की उन्नति हुई। फारसी और हिंदी दोनों भाषाओं में ग्रंथों की रचना की गई। मिर्जा मोहम्मद, अब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे यहां से भाई, कंपिटेटिव एग्जाम में आपके, और एमसीक्यू यहां से बनेंगे। मिर्जा मोहम्मद अली मोहम्मद और फारूक और अब्दुल हमीद लाहौरी, इनायत खां और मोहम्मद सलीह आदि शाहजहां के समय में प्रसिद्ध विद्वान थे। अब क्वेश्चन बनेगा शाहजहां के दरबार में प्रसिद्ध विद्वान या शाहजहां के समय में प्रसिद्ध विद्वान कौन-कौन थे। इनमें से एक भी क्वेश्चन, एक ऑप्शन भी दे सकता है आपके लिए और तीन दे सकता है, एक अलग दे सकता है। तो ध्यान रखना, मिर्जा मोहम्मद था, अली मोहम्मद था, फारूक था और अब्दुल हमीद लाहौरी था और इनायत खां मोहम्मद सालिह आदि हो जाते हैं। तो आपको इतने ही याद रखना है। दो से तीन तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक हो जाता है फारूक, एक हो जाता है अब्दुल हमीद लाहौरी और एक इनायत खां। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद कर लेना, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दारा शिकोह हिंदी और फारसी का प्रकांड विद्वान था। दारा शिकोह जो हो जाता है शाहजहां का बेटा हो जाता है, वह हिंदी और फारसी का पराकृष्ट विद्वान था। शाहजहां ने दिल्ली का लाल किला, ध्यान रखना, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? तो शाहजहां ने। आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? तो अकबर ने। ध्यान रखना, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। दिल्ली का जो लाल किला हो जाता है वो किसने बनवाया था? शाहजहां ने। और आगरा का जो लाल किला हो जाता है वो कौन बनवाता है? अकबर बनवाता है। दीवाने खास किसने बनवाया था? शाहजहां ने। जामा मस्जिद फतेहपुर सीकरी में किसने बनवाई थी? इसी ने बनवाई थी। जामा, सॉरी, दिल्ली की जामा मस्जिद है, फतेहपुर सीकरी को अकबर ने बनवाई थी, मगर जामा मस्जिद दिल्ली वाली हो जाती है, ये शाहजहां बनवाता है दिल्ली वाली। इत्यादि इमारतों का निर्माण करवाया। मयूर सिंहासन, आगरा के ताजमहल आदि और मोती मस्जिद का निर्माण कराकर उसने काराकर, सॉरी, उसने कराकर, उसने कराकर, डबल दे रखा है, कोई बात नहीं, उसने वैभव प्रियता का प्रमाण दिया। ध्यान रखना कि मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। आगरा के ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने। मोती मस्जिद किसने बनवाई थी? शाहजहां ने। जामा मस्जिद किसने बनवाई थी? शाहजहां ने। दीवाने खास किसने बनवाया था? शाहजहां ने। दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? शाहजहां ने। आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? अकबर ने। ध्यान रखना। बात करते हैं अकेला उसके काल को स्वर्ण युग कहलाने के लिए पर्याप्त है। जो ताजमहल है, सिर्फ ताजमहल, वो ही अकेला इसके काल को स्वर्ण युग कहलाने के लिए पर्याप्त है। वैसे तो इसने बहुत कुछ करवाया था और एमसीक्यू में, किसमें? एमसीक्यू में यहां से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलने ही वाला है, ठीक है, शाहजहां से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो पॉइंट हो जाता है वो हो जाता है प्रजा हित के कार्यों का प्रोत्साहन। प्रजा हित के कार्यों का प्रोत्साहन भी यहां पर हो जाता है, जो उसे स्वर्णयुग कहलाने के लिए बाध्य करता है। बात करते हैं, शाहजहां प्रजा प्रिय सम्राट था, वह प्रजा को पुत्रवत समझता था। राज्य के कार्यों को वह स्वयं निरीक्षण किया करता था। उसने राज्यों के, राज्यों में पड़े भयंकर दुर्भिक्ष का समय सत्तर, सत्तर लाख रुपए लगान माफ कर दिया था। जब दुर्भिक्ष पड़ा था, मतलब सूखा वगैरह हो जाता है पड़ा था, तब शाहजहां ने सत्तर लाख रुपए का जो लगान हो जाता है वो उस समय माफ कर दिया था। उसने नहरों का निर्माण कराकर सिंचाई व्यवस्था को प्रारंभ किया। किसने? नहरों का निर्माण करवाकर सिंचाई व्यवस्था को इसने प्रारंभ किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, जो जाती है नेक्स्ट पॉइंट, शांति व्यवस्था का युग। शांति और व्यवस्था का युग। शाहजहां का शासनकाल सुख और शांति का काल था। इस समय तक राजपूतों मुगलों के सेवक थे। किसके थे? जो राजपूत हो जाते हैं वो मुगलों के सेवक हो जाते हैं, सेवक थे। दक्षिण से, दक्षिण से शिया मुसलमान शासक भी उसके प्रति, उसके प्रति श्रद्धा रखते थे। इसके शासन काल में दो या तीन विद्रोह को छोड़कर कोई विद्रोह नहीं हुआ। इस प्रकार शाहजहां की इस उपलब्धि, यह उपलब्धि थी कि उसके शासनकाल में चोर डाकुओं का आतंक नहीं था। इस समय जनता समृद्धिशील, समृद्धिशील कैसे कहते हैं, समृद्धिशाली, सॉरी समृद्धिशाली एवं सुखमय थी। कैसी थी? समृद्धिशाली और सुखमय थी। ठीक है, तो यहां पर हो जाता है हमारा ये पॉइंट खत्म। अब चौथा पॉइंट हो जाता है जो कि स्वर्णयुग कहलाने के लिए बाध्य होता है, वह होता है धार्मिक सहिष्णुता का काल। किसके? धार्मिक सहिष्णुता का काल। शाहजहां ने अपने काल में धार्मिक दृष्टि से लोगों को प्रसन्न रखा। उसने सभी धर्मों के आचार्यों का सम्मान दृष्टि से रखा। उसने हिंदू और मुसलमानों सभी को आगे बढ़ने का मौका दिया। इस दृष्टि से भी उसका काल सराहनीय है। मतलब इसीलिए इसे शासन, जो शाहजहां का शासनकाल होता है उसे स्वर्ण युग कहा जाता है। तो फ्रेंड्स यहां पर जो 23 क्वेश्चन था वो हमारा समाप्त होता है। तो ध्यान रखना।
यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में बनेंगे। MCQ क्वेश्चन एक तो क्वेश्चन आपका बनने ही वाला है, जो आपके चार से पांच क्वेश्चन आते हैं, यहां से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो बात करते हैं, जब भी आपका एग्जाम हुआ है तो आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन देखने को मिला है। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। और बात करते हैं एक बार सभी में शेयर जरूर कर देना, ठीक है। और जिस किसी को पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ नोट्स चाहिए तो कहां से डाउनलोड करेगा, डिस्क्रिप्शन दे रखा है पीडीएफ का लिंक, ठीक है। जो आपको चल रहे हैं ना यहाँ पर पट्टी पे आप देख रहे हो, जितने भी आप डाउनलोड करना सकते हो इनमें से, ठीक है, आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे एप्स, एप्स मिल जाएंगे फ्री। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो आपको परचेस करना पड़ेगा, ठीक है। एप्स बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे जितने भी आपको यहाँ पर चलते हुए नीचे दिख रहे हैं, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फिर जय हिंद, जय भारत।